गरीबों का थाली खाली।
वो रेड टेपिज्म इस देश से खत्म हो गया, वो विशेष राज्य का दर्जा किया जो लॉलीपॉप होता था वो इस देश में खत्म हो चुका है।
अरे भाई कैसे मिलेगा तो उन्होंने क्यों वादा किया था?
अब मैं अब सीधा रुख करता हूं, मेरे साथ मेरे साथ Abhay Dubey भी, Abhay Dubey Rahul Gandhi जी का आज मैं भाषण सुन रहा था, तो Rahul Gandhi जी ने बोला कि 1200 किलोमीटर, Rahul Gandhi जी ने बोला कि China जो है वो भारत के अंदर 1200 किलोमीटर हो गया, आ गया है अंदर।
भाई अब आप बताइए। भाई जो विशेष विशेष पैकेज की बोली लगाई थी ना बिहार की।
तो इसका मतलब मेरा Studio नोएडा में है तो नोएडा तक China का कब्जा है, लेकिन मुझे तो बाहर China के सैनिक नहीं दिखे, मुझे तो उत्तर प्रदेश की पुलिस दिखी, दिल्ली में जाता हूं तो दिल्ली की पुलिस दिखती है। तो ये 1200 किलोमीटर का लॉजिक क्या है?
आप अमीश जी, आपको तो वही दिखाई देगा जो प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि ना वहां कोई घुसा है ना वहां कोई आया है।
नहीं, 1200 सर मैं तो Rahul Gandhi की बात कर रहा हूं अभय जी, अभय जी आप इतने वरिष्ठ हैं, मैं तो Rahul Gandhi की बात कर रहा हूं।
आपको देश के विदेश मंत्री का बयान नहीं दिखाई देगा जो आज भी विदेश मंत्रालय की साइट पर डला है कि चीन अंदर, हाँ 1200 स्क्वायर किलोमीटर अंदर आ गया है।
1200 किलोमीटर की डेफिनेशन बताइए ना, 1200 किलोमीटर,
हाँ बिल्कुल। देखिए Amish Devgan जी, Amish Devgan जी, चीन हो या धारा 370, ये धा ये धाराशाही 243 की बात है, ये राष्ट्रवाद की बात नहीं प्रधानमंत्री जी, ये बिहार में फैले बेरोजगारवाद की बात है, ये बिहार में फैले अशिक्षावाद की बात है, ये बिहार में फैले अपराध राज की बात है प्रधानमंत्री जी।
1200 किलोमीटर अंदर आ गया है सर। ये 1200 किलोमीटर पे तो शिक्षा की बात करिए, आप बिहार की अशिक्षा और शिक्षा की बात कर लीजिएगा।
अभी आपने कहा Amish Devgan जी की प्लानिंग कमीशन खत्म हो गया इसलिए स्पेशल पैकेज।
अब अब Abhay Dubey जी, ये ये क्या बात हुई? मैंने जो सवाल पूछा ईमानदारी से उसका जवाब दीजिए ना।
अरे आपके Studio में अगर यही
1200 किलोमीटर पर क्या शिक्षा है आपके पास? 1200 किलोमीटर पर कब्जा China का है, यानी आप कह रहे हैं नोएडा तक China का कब्जा है, Rahul Gandhi जी ये कह रहे हैं, और आप कह रहे हैं देश इस पे यकीन करे।
देखिए प्रधानमंत्री, अगर आप इसी तरह इस ऐसी सरकार का पक्ष लेते रहे, ऐसे प्रधानमंत्री जी का जो चीन की तरफ आंख बंद करके बैठा है, तो आपके Studio तक भी पहुंच जाएंगे। प्रधानमंत्री जी हाथ जोड़कर निवेदन है, निर्णय लीजिए, सक्षम है हमारे देश की सीमा सेना।
सर मैं तो एक नागरिक के तौर पे पूछ रहा हूं, आप कह रहे प्रधानमंत्री का पक्ष ले रहे हैं, आप कह रहे 1200 किलोमीटर चीन अंदर घुसा हुआ है, मेरे Studio में चीन China के सैनिक आ जाएंगे, मैं देखता हूं दरवाजे पे कोई कोई नहीं आ रहा अभी फिलहाल, यूपी पुलिस है, लेकिन बहरहाल आप अपनी बात को रखिए।
अरे देखिए, सिर्फ सरहदे की स, हाँ, सरहदों की हदें नहीं, प्रधानमंत्री जी ने व्यापार की सारी हदें पार कर दी है। आपके Studio में आधे सामान जो इलेक्ट्रॉनिक है वो China के हैं, आपके खिलौने जो है देश में वो आधे से ज्यादा China के हैं।
सर मैं खिलौनों का इस्तेमाल नहीं करता सर,
58% साइकिलें China China की प्रधानमंत्री जी ने हिंदुस्तान में भर दी है। आप समझिए चीन कहां तक घुस गया है Amish Devgan जी। आपके Studio की 70% सामग्रियां हैं। प्रधानमंत्री जी हाथ जोड़कर निवेदन है, आप बिहार पर बात कीजिए। कल ही तो Nitish Kumar जी को फिसड्डी बाबू का तमगा दिया है प्रधानमंत्री narendra modi जी ने, जो नीति आयोग ने रिपोर्ट जारी की।
नहीं बिहारी की बात कर रहा हूं, बिहार में राहुल जी ने बात करी, मैंने तो राहुल जी की बात करी है, बिहार में 1200 किलोमीटर की राहुल जी ने बात करी।
हाँ राहुल, बिल्कुल राहुल जी ने यह भी बात करी कि बिहार के किसानों का कर्जा माफ, बिजली बिल हाफ, बेटियों को उच्च शिक्षा और स्कूटी का इंसाफ, उद्योगों की तरक्की, युवाओं की नौकरी पक्की, उस पर भी बात करिए, बिल्कुल उस पर भी बात।
जी ठीक है, उसकी भी बात करेंगे।
और प्रधानमंत्री जी झूठ बोलते हैं आप, आज ही मैंने निकाला है श्रद्धेय रामविलास पासवान जी का स्टेटमेंट, सुनिए ना, 1200 स्क्वायर किलोमीटर,
तो 1200 किलोमीटर पर 1200 किलोमीटर तो Rahul Gandhi के 1200 किलोमीटर के वक्तव्य को आप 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 डिफेंड नहीं कर पा रहे। Rahul Gandhi के 1200 किलोमीटर के वक्तव्य को आप डिफेंड नहीं कर पा रहे।
1200 किलो, मैंने कहा ना,
क्या कहा?
आप अमित जी देखना ही नहीं चाहते, आंख बंद कर ली प्रधानमंत्री जी की।
आप तो कह रहे हैं कि China आपके Studio तक पहुंच सकता है।